हलो गाईज कैसे हैं आप सब सौगत है आपका आपके अपने चैनल शेलेश पीपी लाइव में मैं आपका अपना बंदा आशा करता है आप सब सौस्त होंगे मस्त होंगे चुस्त होंगे तंदरस्त होंगे खुश होंगे और सबसे बड़ी चीज अपनी फैमली और अपने मात पितापिता का ध्यान उमर के इस पड़ाओं के उनको हमारी बहुत जारूरत है GUYS हम इतने बेकार नहीं हो सकते हैं जिन्होंने हमें चलना सिखाया हसना सिखाया बूलना सिखाया सही गलत में अंतर करना सिखाया आज हम कैसे गलत फैसले ले रहे हैं से बड़ा गलत फैसला क्या है पता है अपने माबाप का ध्यान ना रखते हैं अपनी जॉब का अपनी पढ़ाई का अपनी गाड़ियों का अपने बच्चों का जिल्लों की शादिया हो गई हैं मैं उनकी बात कर रहा हूं बस हम यहां क्यों चूप जाते हैं जो लोग अपने माता-पिता का ध्यान नहीं रखते हैं रखके देखिए गाइस जीवन में बहुत सुकून मिलेगा सारी परिशानिया, सारी टेंशन, चुटकियों में हल हो जाएंगी और आपकी सकस का ग्राब दिन प्रति दिन यू जाएगा यह मेरा अपना अन्बो है जो लोग अपने माता-पिता का ध्यान बहुत अच्छे से रखते हैं उनको इस भाई का बहुत धन्यवाद दाइस त्योहारी सीजन शुरू हो चुका है और इस त्योहारी सीजन में मार्केट में नई-नई गाडियां लॉंच हो चुकी है आज आपका भाई इस वीडियो में आपको कुछ ऐसी गाडियां बताएगा बजट आपको तै करना है कीमत जरूर बताएंगे उन कंपनी का नाम बताने स्पहले जो सब्सकाइब का बटाने इसको दबा के भाई के चैनल उपर सब्सकाइब कीजे लाइक कीजे शेयर कीजे पुराने नए लोग कमेंट करना बिल्कूल भी न भूलिये और अब आप अपने इस भाई को जोईन भी कर सकते हैं जोईन का बटन दबा के हम बात कर रहे हैं इस तिहारी सीजन कुछ गाडिया तो आ चुकी हैं और अगर नहीं आई है तो बहुत जल्द आपको भारतिय बाजार में उपलब्ध होंगी क्यों न इस तिहारी सीजन इन पाँच गाडियों में से कोई ये गाड़ी चुन लीजे सुरक्षा की दिरिष्टी से, बिल्ड क्वालिटी की दिरिष्टी से बहुत अच्छी है लास्ट वाइस आपकी ही है, अब आपका भाई आपको बताता है कि वो गाड़िया कौन सी हैं, जो मार्केट में बहुत जल्द लॉंच होने वाली है लेकिन इन सब के पहले अपने भाई का एक मोटोब जरूर याद रखिएगा जब शोरूम जाईएगा तो सवाल जरूर पूछिएगा क्योंकि गाही कमाई आपकी ये विस्ट बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए तो चलिए शुरूरात करते हैं गाइस अक्टूबर का महीना शुरू हो गया है इसी महीने से देश में फैस्टिव सीजन भी शुरू हो जाएगा फैस्टिव सीजन को भुनाने के लिए कई आटो कमपनिया नए प्रोड़क्स लेकर आती है तीन अक्टूबर से आखरी महीने तक लगातार लाँच हो रही है ये गाडिया ऑक्टूबर में लाइन से कार लाँच हो रही है इसमें किया इंडिया, बीवाइडी, मर्स्डीज, निसान जैसी कमपनियों की कार शामिल है अगर आप फैस्टिव सीजन में कार खरीदने की प्लानिंग कर रहे हैं इन मॉडलों के लाँच होने का इंतजार कर सकते हैं सबसे पहले नंबर पे आती है किया कारनिवल लिमोजीन ये कार कंपनी की प्रीमियम और लगजरी सेडमेंट में आती है पहले से ही मार्केट में किया कारनिवल मौजूद है और अब कमपनी इसके चौते जनरेशन को लाँच कर रही है कीमत की बात करें तो इस कार की कीमत लगबग 50 लाख रुपए एक्शोरूम तक हो सकती है उसके बाद नमबर आता है किया EV9 का ये कमपनी के पोर्ट पोलियो में दूसरी इलेक्ट्रिक कार होगी इससे पहले कमपनी मार्केट में EV6 बेस्ती थी तीन अक्तूबर को कमपनी ने EV9 से परदा उठा दिया है और इसे लाँच कर दिया है कार की कीमत लगबग 1 करोण रुपए एक्शोरूम तक हो सकती है ये कार भारत में CBU यानि की Complete Build Unit के साथ आएगी उसके बाद नमबर आता है निसान मैगनाइट फेसलिफ्ट का निसान मैगनाइट फेसलिफ्ट की Booking शुरू हो गई है इस कार को महस 11,000 रुपए के Token Amount के जरिये Book करा जा सकता है इसके आलावा लाँचिंग की बात करें तो इस कार को 4 अक्टूबर को लाँच कर दिया गया है 2024 निसान मैगनाइट में एक लीटर नैच्रल एस्पिरेटेड पेट्रोल और एक लीटर टर्बो पेट्रोल इंजन मिल सकता है उसके बाद नमबर आता है BYD EMAX 7 का कंपनी ने इसकी लाँच डेट की जानकारी दे दी है इस कार की लाँच डेट 8 अक्टूबर थी जो कि ये कार लाँच हो चुकी है इसके बाद नमबर आता है मरसडीज बेंस E-Class LWB का Mercedes की ओर से भी October में ही इस गाड़ी को launch किया जाएगा Mercedes E-Class Long Wheel को launch करने जा रही है Company ने 9 October को इस कार को launch कर दिया है इस कार में hybrid तक्निक दी जाएगी इसकी कीमत की बात करें तो लगबग 80,000,000 रुपए एक शोरूम तक इसकी कीमत हो सकती है तो गाइज लीजे पाँच ऐसी गाड़िया आपके सामने आपके भाई ने पेश कर दी है कीमत भी बता दी है और अपने बजट के अनुसार आप चिन लीजे आपको कौनसी गाड़ी लेनी है इस फैस्टिव सीजन गाड़ियों की च्वाइस बहुत मिलने वाली है और बंपर ओफर भी बहुत मिलने वाले है क्या आपने ये बंपर ओफर उठाए है या इन गाड़ियों की बुकिंग करा दी है कमेंट सेक्षन बताईएगा वीडियो कैसा लगा जरूर बताईएगा कमी जरूर बताईएगा ताकि आपका ये भाई नेक्स्ट वीडियो में उस कमी को दूर कर सके और प्लीज गाई आपसे आपका भाई रुपे पैसे की डिमाईड या इस गाड़ी की डिमाद तो बिल्कुल भी नहीं कर रहा है क्या मांग रहा है गाईज बस धेड़ सार आपनों का साथ छोटों का प्यार माताओ बहनों का अशिरवाद बढ़ों के आशिरवात के नाम पे सिर्फ और सिर्फ अपने इस चैनल का सब्सक्रिशन मांग रहा है तो भाई के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई अबडेशन नई गाड़ियों के साथ, नए दिन की शुरुआत क साथ अपने के लिए, भाई भाई!